Hello Everyone, आप सभी का अपने चैनल एजुकेशन विद वीके में स्वागत है। फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं top one liner Jharkhand GK का Part 9। पार्ट 1 टू 8 अगर आप लोगों ने अभी तक नहीं देखा है तो मेरे चैनल के प्लेलिस्ट में जाकर आप वहां से देख सकते हैं। सभी क्वेश्चन बेहद महत्वपूर्ण हैं जो आपके आने वाले एग्जाम में यहां से प्रश्न देखने को अवश्य मिलेंगे। मैं यहां पे आप लोगों को जो भी क्वेश्चन देता हूं वह सभी अच्छे लेवल के होते हैं फ्रेंड्स। तो चलिए ज़्यादा समय न लेते हुए आज का वीडियो शुरू करते हैं। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले बता दें कि यदि आप इस तरह का वीडियो का पीडीएफ पाना चाहते हैं तो आप हमारे टीजी यानी कि टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन कर लेंगे, और यदि आप मेरे चैनल में नए जुड़े हैं तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर लेंगे, साथ में बेल आइकन को प्रेस कर लेंगे ताकि आगे का जो वीडियो आए उसका नोटिफिकेशन मिल जाए। वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा like कीजिएगा, अपने दोस्तों में शेयर कीजिएगा। और फ्रेंड्स ये भी बता दूं कि अगर आप लोग प्रीवियस ईयर जो JSSC का एग्ज़ाम हुआ है, जितने भी एग्ज़ाम हुए हैं, अगर उसका क्वेश्चन आप लोग पाना चाहते हैं, क्वेश्चन का वीडियो अगर आप लोगों को चाहिए तो आप हमें कमेंट बॉक्स में बता दीजिएगा। मैं आप लोगों के लिए प्रीवियस ईयर का क्वेश्चन लेकर आऊँगा jharkhand gk का। चलिए फ्रेंड्स, तो वीडियो को शुरू करते हैं। तो ये रहा हमारा आज का फर्स्ट क्वेश्चन, और जो हमारा सीरीज चल रहा है उसका 251 यानी कि 251 नंबर का ये क्वेश्चन है। यहाँ पे फर्स्ट क्वेश्चन आज का है कि विश्व में बाघ की पहली जनगणना कहाँ हुई थी? तो विश्व में बाघ की जो पहली जनगणना हुई थी वह बेतला नेशनल पार्क में, बेतला नेशनल पार्क। ये क्वेश्चन जो है कि बहुत बार पूछा गया है, या इस तरह से भी इसे पूछा जाता है कि बेतला नेशनल पार्क जो है कि वह झारखण्ड के किस जिले में स्थित है। तो आप लोगों को बता दूं कि बेतला नेशनल पार्क जो है कि लातेहार जिला में स्थित है, और यह जो है कि 980 वर्ग किलोमीटर में फैला हुआ है। और यह जो है कि इसका यानी कि बेतला नेशनल पार्क का जो स्थापना किया गया था यानी कि 1974 ईस्वी में इसे स्थापित किया गया था। और इसे जो है कि पहले पलामू टाइगर रिजर्व के नाम से, पलामू टाइगर रिजर्व के नाम से जाना जाता था, लेकिन अब इसे जो है कि बेतला नेशनल पार्क कहा जाता है, जो कि अभी लातेहार जिला में है। ओके, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, वर्तमान में झारखंड का उच्च न्यायालय में न्यायाधीशों की संख्या कुल संख्या कितनी है? यानी कि वर्तमान में झारखंड उच्च न्यायालय में न्यायाधीशों की सं-, कुल संख्या कितनी है? तो 20। क्या याद रखेंगे? 20। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भौ-, कौन सी भौगोलिक रेखा झारखंड से होकर गुजरती है? तो कौन सी भौगोलिक रेखा जो है कि झारखंड से होकर गुजरती है? तो कर्क रेखा, कर्क रेखा यानी कि झारखंड से, यानी झारखंड का जो जिला रांची है वहाँ से होकर कर्क रेखा गुजरती है। आप लोग जिला भी याद रखेंगे, कर्क रेखा रांची। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, मुगल बादशाह जहांगीर ने नागवंशी शासक दुर्जन साल को कैदी बनाकर किस किले में रखा था? तो ग्वालियर का किला। नेक्स्ट क्वेश्चन है, झारखंड में किस स्थान से बुद्ध की भूमि स्पर्श मुद्रा में एक मूर्ति मिली है? पलामू का किला। यानी जो पलामू किला है उसमें बुद्ध की भूमि स्पर्श मुद्रा की एक मूर्ति मिली है। कहाँ पर? तो पलामू किला में। और यह जो पलामू किला है वह पलामू जिले में स्थित है। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, किस जैन तीर्थकर ने झारखंड निवासी होने की मान्यता है? किस जैन तीर्थकर के झारखंड निवासी होने की मान्यता है? तो शीतलनाथ। किसका? शीतलनाथ। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे हम देखते हैं, आदिवासी सभा का नामकरण कब आदिवासी महासभा किया गया था? तो आदिवासी सभा का जो नामकरण है वह आदिवासी महासभा किया गया था। तो इसका जो कब किया गया था? तो बीस इक्कीस जनवरी उन्नीस सौ उनचालीस को। ठीक है, यानी कि बीस इक्कीस उन्नीस सौ उनचालीस को जो है कि जो आदिवासी महासभा का जो है कि नामकरण किया गया था आदिवासी सभा। ठीक है ना। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, झारखंड के पहले साप्ताहिक पत्र आर्यावर्त के संपादक कौन थे? बालकृष्ण सहाय। बालकृष्ण सहाय। नेक्स्ट क्वेश्चन है, झारखंड के किस जिले में सर्वाधिक साक्षरता है? तो रांची। ठीक है, रांची। नेक्स्ट क्वेश्चन, गुप्त शासक चंद्रगुप्त विक्रमादित्य के राज्यकाल में भारत आए चीनी यात्री फाहियान ने झारखंड क्षेत्र को क्या कहा था? तो कुकुट लाड। यानी जो फाहियान जो था वह एक चीनी यात्री था और जब वह झारखंड क्षेत्र में आया था तो झारखंड क्षेत्र को क्या कहा था? तो कुकुट लाड। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, विशुद्ध गांधीवादी तरीके से लड़ा गया पहला आदिवासी अहिंसक आंदोलन कौन सा था? तो टाना भगत आंदोलन। यह आंदोलन जो था टाना भगत आंदोलन। कौन सा? टाना भगत आंदोलन। और मैंने पिछले वाले वीडियो में इसके बारे में बताया है कि यह आंदोलन जो है कि कब हुआ था, तो आप लोग जो है कि कमेंट बॉक्स में इसका आंदोलन कब हुए थे, टाना भगत आंदोलन कब हुआ था, ये आप हमें कमेंट बॉक्स में लिखकर बताएंगे। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, हुल झारखंड पार्टी या क्रांति झारखंड पार्टी के संस्थापक कौन थे? तो जस्टिन रिचर्ड। यानी कि जो हुल झारखंड पार्टी जिसे क्रांतिकारी झारखंड पार्टी भी कहा जाता है, इसके जो संस्थापक थे वह जस्टिन रिचर्ड। और इसकी स्थापना जो है कि उन्नीस सौ उनहत्तर ईस्वी को किया गया था। यानी हुल झारखंड पार्टी की स्थापना जस्टिन रिचर्ड के द्वारा उन्नीस सौ उनहत्तर ईस्वी में स्थापना किया गया था। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, झारखंड आने वाले प्रथम चार ईसाई मिशनरी धर्म प्रचारक किस देश के निवासी थे? तो झारखंड आने वाले जो प्रथम चार ईसाई मिशनरी जो थे वह धर्म प्रचार मतलब कि जो मिशनरी धर्म प्रचारक जो थे वह जर्मनी से आए हुए थे, यानी कि वो जो थे कि जर्मनी के निवासी थे। वे लोग कहाँ के निवासी थे? तो जर्मनी, ठीक है, याद रखना है जर्मनी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, 1928 ईस्वी में एम्स्टर्डम ओलंपिक में भारत को हॉकी में पहला स्वर्ण पदक दिलाने वाले टीम के कप्तान कौन थे? तो जयपाल सिंह, जयपाल सिंह मुंडा, ठीक है ना, याद रखना है जयपाल सिंह मुंडा। यानी इनका जन्म जो है जयपाल सिंह मुंडा का जन्म तीन जनवरी तीन जनवरी 1903 ईस्वी को टकरा गांव में हुआ था और इनका जो डेथ यानी मृत्यु जो हुई थी वह 20 मार्च 1970 ईस्वी को, 20 मार्च 1970 ईस्वी को सड़सठ वर्ष की उम्र में जो है कि दिल्ली शहर में हो गया था। यानी कि यहाँ पर बता दें कि 1925 ईस्वी में जो है कि 1925 ईस्वी में ऑक्सफोर्ड ब्लू का खिताब पाने वाले हॉकी के एकमात्र अंतर्राष्ट्रीय खिलाड़ी जो थे वह जयपाल सिंह मुंडा ही थे। यहाँ पे याद रखना है कि 1925 ईस्वी में ऑक्सफोर्ड ब्लू का खिताब पाने वाले हॉकी के एकमात्र अंतर्राष्ट्रीय खिलाड़ी कौन थे? तो जयपाल सिंह। और यहाँ पे 1920 में जो है कि उन्नीस सौ बीस सॉरी उन्नीस सौ अट्ठाईस में भारत ने जो था कि पहला स्वर्ण पदक जो है कि एम्स्टर्डम ओलंपिक में पहला स्वर्ण पदक इनके ही कप्तानी में प्राप्त किया था। किनके? जयपाल सिंह मुंडा। और जयपाल सिंह जो है कि 1938 ईस्वी में 1938 ईस्वी में आदिवासी महासभा का अध्यक्षता ग्रहण किए थे। 1938 ईस्वी में जब आदिवासी महासभा हुआ था उस समय जो है उनकी जयपाल सिंह मुंडा ने इनकी अध्यक्षता ग्रहण की थे किए थे, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, महात्मा गांधी राष्ट्रीय ग्रामीण रोजगार गारंटी योजना के अंतर्गत कितने दिनों का रोजगार सुनिश्चित किया गया है? तो 100 दिन। नेक्स्ट क्वेश्चन है, झारखंड भारत का कौन सा राज्य है? तो 28वां। कभी कभी पूछा जाता है कि झारखंड की स्थापना कब हुई थी, तो आप लोग को पता होगा, ठीक है, 15 नवंबर 2000 ईस्वी को। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, रांची विश्वविद्यालय की स्थापना किस वर्ष हुई थी? तो 1960 ईस्वी। नेक्स्ट क्वेश्चन, खान देश के किस शासक को इतिहासकार ने झारखंडी सुल्तान की उपाधि दी है? तो आदिल शाह द्वितीय। आदिल शाह द्वितीय को जो है कि खान देश के या खान देश का यह शासक था और इतिहासकार ने इसे झारखंडी मतलब कि जो झारखंडी सुल्तान जो थे इन्हें आदिल शाह द्वितीय को झारखंडी सुल्तान की उपाधि दिए हुए हैं। किन्हें? तो आदिल शाह द्वितीय। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, अंधी और ओपर तिपी नाम से प्रचलित विवाह किस जनजाति से संबंधित है? तो यह जो है कि हो जनजाति से संबंधित है। याद रखना, अंधी और ओपर तिपी नामक यह प्रचलित विवाह है और यह जो है कि हो जनजाति से संबंधित है। नेक्स्ट है, धनबाद जिले का कौन सा औद्योगिक शहर एक सघन औद्योगिक संकुल है? तो चिरकुंडा, चिरकुंडा। नेक्स्ट है, मदर टेरेसा की उत्तराधिकारी सिस्टर निर्मला का जन्म कहाँ हुआ था? तो रांची में। यानी कि मदर टेरेसा के बारे में आप लोग सुने ही होंगे। तो उनकी जो उत्तराधिकारी सिस्टर जो निर्मला थी उनका जन्म जो है कि रांची शहर में हुआ था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, झारखंड में गांव की कुल संख्या कितनी है? तो बत्तीस हजार छः सौ बीस। नेक्स्ट क्वेश्चन, बासुर, नरसिंह, भेर, सोनाई, मदन भेरी, तिरियो आदि वाद्य यंत्र किस वाद्य यंत्र के अंतर्गत आते हैं? तो सुधीर वाद्य यंत्र। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, झारखंड में न्यूनतम अनुसूचित जनजाति प्रतिशत वाला जिला कौन सा है? तो झारखंड में न्यूनतम अनुसूचित जनजाति प्रतिशत वाला जिला कोडरमा। कौन सा है? तो कोडरमा। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, झारखंड पार्टी का गठन जयपाल सिंह ने किस वर्ष किया था? तो 1950 ईस्वी में। कब किए थे? तो 1950 ईस्वी में। और जयपाल सिंह के बारे में आप लोगों को मैंने ऊपर में बताया है। ठीक है, और फ्रेंड्स आप लोगों को बता दूं कि इस चैनल पे जो है कि झारखंड करंट अफेयर्स का मंथली जो है कि क्वेश्चन आते हैं, और यदि आप पिछले मंथ का क्वेश्चन आप नहीं देखे हैं तो आप वहां से जाकर देख सकते हैं। जो भी करंट अफेयर्स का क्वेश्चन होता है most expected expected cut off sorry most expected question होते हैं जो कि आपके आने वाले एग्जाम में वहां से देखने को मिल सकता है। वैसा ही क्वेश्चन को मैं अपने वीडियो में कवर करता हूं और आगे आने वाले मंथ का भी मैं आप लोगों को वीडियो प्रोवाइड करूंगा, तो आप मेरे चैनल के साथ जुड़े रहें। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, चांडिल डैम किस नदी पर स्थित है? तो स्वर्ण रेखा। कौन से नदी पर? तो Swarna Rekha. Next question, all India Jharkhand party के संस्थापक कौन थे? तो बागुन सुम्ब्रई। बागुन सुम्ब्रई जो ऑल इंडिया झारखंड पार्टी के संस्थापक थे और ऑल इंडिया झारखंड पार्टी की जो स्थापना हुआ था वह उन्नीस सौ सड़सठ ईस्वी में। कब? उन्नीस सौ सड़सठ। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, झारखंड का सर्वाधिक ठंडा स्थान कौन सा है? तो सर्वाधिक जो ठंडा स्थान है वह नेतरहाट। ठीक है, चलिए कौन सा है? तो नेतरहाट। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, बिरहोर का शाब्दिक अर्थ क्या है? तो बिरहोर का जो शाब्दिक अर्थ होता है वह जंगल का आदमी, जंगल का आदमी। और ये हमारा आज का लास्ट क्वेश्चन, झारखंड में सर्वाधिक नगरीय जनसंख्या वाला जिला कौन सा है? तो सर्वाधिक नगरीय जनसंख्या वाला जिला धनबाद। कौन सा है? तो धनबाद। ये था आज का लास्ट क्वेश्चन फ्रेंड्स। उम्मीद करता हूँ यह वीडियो आप लोगों को पसंद आई होगी। तो वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक कीजिएगा, अपने दोस्तों में शेयर कीजिएगा। इस तरह का वीडियो मैं आप लोगों के लिए कंटिन्यू लाते रहूँगा। और फ्रेंड्स, यदि आपका किसी भी प्रकार का कोई डाउट हो, कोई सजेशन हो, तो आप हमें कमेंट बॉक्स के माध्यम से दे सकते हैं। तो चलिए फ्रेंड्स, thanks for watching. मिलते हैं आप नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।